नमस्कार दोस्तों, हिंदी शिक्षण विधियों की क्लास नंबर सात आज हम देखने जा रहे हैं। क्लास नंबर सात में आज हम देखेंगे व्याकरण की शिक्षण विधियां। दोस्तों व्याकरण शिक्षण की जो जो विधियां हैं उनको आज की क्लास के अंदर हम देखेंगे, विस्तृत रूप से देखेंगे और आपके क्वेश्चन कहाँ से, प्रश्न कहाँ से एग्जाम में आता है वो भी आपको बताया जाएगा। दोस्तों आप अंत तक मेरे साथ बने रहें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों अगर इसके अलावा क्लास एक से लेकर क्लास छः तक की आप क्लासें देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी शिक्षण विधियां कोर्स के नाम से, वहां पर जाकर देख सकते हैं। और इनकी पीडीएफ के द्वारा आप पढ़ना चाहते हैं तो Kuchaman Online Classes ऐप को डाउनलोड कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। चलते हैं आज की क्लास की ओर। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ में जो साथी नोट्स बनाना चाहते हैं वो साथ में आराम से नोट्स बना सकते हैं, क्योंकि बहुत ही शॉर्ट के अंदर शिक्षण विधियां आपको करवाई जाएगी। देखिए, भाषा के विविध रूप भाषा के विविध रूपों में नियमितता और स्थिरता लाने के लिए भाषाविदों के द्वारा कुछ नियमों का प्रावधान किया गया, जिनसे भाषा में प्रांजलता तथा शुद्धता आ गई। इन्हीं नियमों के समूह या ग्रंथ को व्याकरण की संज्ञा प्रदान करते हैं। सबसे पहले मित्रों हम देख क्या रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि व्याकरण होती क्या है, व्याकरण है ये क्यों आई, इसके बाद हम व्याकरण की शिक्षण विधियां देखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए, भाषा के विविध रूप है, उनके अंदर नियमितता और स्थिरता, जो विविध रूप होते हैं, भाषा के बहुत सारे रूप होते हैं, तो उनके अंदर स्थिरता लाना जरूरी थी। इसी के लिए बहुत सारे जो भाषाविद थे उन्होंने कुछ नियम बनाए और उन नियमों उन नियमों के द्वारा जो हमारी भाषा थी उसमें क्या आ गई, शुद्धता आ गई, नियमितता आ गई, स्थिरता आ गई दोस्तों। तो दोस्तों उन नियमों को हम, जो नियम बनाए गए थे ना, उन्हीं नियमों को समूह यानी एक समूह के रूप में रखें तो वो हमारी क्या बन जाती है, व्याकरण बन जाती है दोस्तों। आगे देखिए, पतंजलि मुनि, मुन, मुनिकृत महाभाष्य में व्याकरण के लिए शब्दानुशासन शब्द का प्रयोग किया गया है। तो सीधा क्वेश्चन पहला आपका यहां से बन सकता है कि व्याकरण के लिए शब्दानुशासन शब्द का प्रयोग किसने किया, पतंजलि ने। किस ग्रंथ में, महाभाष्य में। तो ये याद रखना है दोस्तों पहला क्वेश्चन। अब यहां पर हम बात करते हैं कि व्याकरण की जो शिक्षण विधियां हैं ये होती कितने प्रकार की है। तो मित्रों चलते हैं व्याकरण की शिक्षण विधियों की ओर। व्याकरण शिक्षण की प्रमुख प्रविधियां, व्याकरण शिक्षण की विधियों को दो भागों में बांटा गया है। अब यहाँ पे दो भाग कौन कौन से हो गए, और बहुत कम जगह ऐसी चीजें आपको देखने को भी मिलती है, सीधी शिक्षण विधि आपको बता दी जाती है। तो दोस्तों परंपरागत विधियां और मनोवैज्ञानिक विधियां याद रखना, जो व्याकरण की शिक्षण विधियां हैं दो भागों में बटी हुई है, पहली है परंपरागत, दूसरी है मनोवैज्ञानिक विधियां। अब परंपरागत विधियां कौन सी है पहले ये देख लेते हैं हम। परंपरागत विधियां वह विधियां जो सदियों से चली आ रही है तथा आज भी उसी रूप में प्रचलित है। व्याकरण शिक्षण की इस प्रकार की विधियों से, इस प्रकार की विधियों में सूत्र विधि है, पाठ्य पुस्तक विधि है, इनका नाम आता है। आप जब पढ़ते हैं तो आप आते हैं ना, ये तो अमनोवैज्ञानिक विधि है, वो ही क्या है, परंपरागत शिक्षण विधियां होती है दोस्तों। ये सदियों से चली आ रही है और जो सदियों से जिस रूप में चल रही है ना, उसी रूप में आज ये विधियां चल रही है। उदाहरण के रूप में जैसे सूत्र विधि है, पाठ्य पुस्तक विधि है, ये क्या है आपकी परंपरागत शिक्षण विधि है, अमनोवैज्ञानिक विधियां हैं। दूसरी शिक्षण विधियां हैं मनोवैज्ञानिक शिक्षण विधियां। जो विधियां मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है उनके अनुसार चलती है, वो ही कौन सी है मित्रों, हमारी मनोवैज्ञानिक शिक्षण विधियां होती है। अब मित्रों आगे चलते हैं और जो आपके क्वेश्चन बनेंगे उनकी चर्चा करते हैं। अब बात करते हैं व्याकरण की जो शिक्षण विधियां हैं उनके बारे में। कुल मिलाकर नौ शिक्षण विधियां आज की इस क्लास में हम देखेंगे व्याकरण शिक्षण की, और सिर्फ और सिर्फ व्याकरण की शिक्षण विधियां ही आपको देखने को मिलेगी आज की क्लास में। पहली विधि आपके सामने है सूत्र विधि। क्या कहती है सूत्र विधि? देखिए, व्याकरण शिक्षण की सूत्र प्रणाली में व्याकरण के विभिन्न नियमों को सूत्र रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। जो व्याकरण सूत्र प्रणाली, याद रखो मित्रों, सूत्र प्रणाली में क्या किया जाता है, जो नियम होते हैं ना व्याकरण के, उनको क्या बना दिया जाता है, सूत्र बना दिया जाता है दोस्तों। तथा विद्यार्थियों को क्या कर दिया जाता है, तथा विद्यार्थियों को ये सूत्र रटा दिए जाते हैं। मतलब नियमों को सूत्र बनाया और सूत्रों को विद्यार्थियों को रटा दिया, यह हो गई सूत्र विधि। नियम से सूत्र और सूत्रों को विद्यार्थियों को रटाना कौन सी विधि में, सूत्र विधि में दोस्तों। इस विधि का विशेष प्रचलन संस्कृत भाषा में होता है। याद रखना दोस्तों, ये विधि है ना जो हमारी सूत्र विधि, ये संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में आई है। किस भाषा से आई है? संस्कृत भाषा में। और इसका प्रचलन ज्यादा किसमें है? संस्कृत भाषा में है। पाणिनि का संस्कृत व्याकरण सूत्रों में ही निर्मित है, मतलब वहां पर सूत्र विधि काम में ली गई है। तो क्वेश्चन कैसे बनेगा? अब मित्रों आप बोलोगे कि सर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है क्या कि जो पाणिनि का संस्कृत व्याकरण है वो कौन सी विधि पर आधारित है? तो यहां से पता चल गया कौन सी विधि पर है, सूत्र विधि पर आधारित है। सूत्र विधि का दोष क्या है? सूत्र विधि का दोष यह है कि छात्र बिना समझे बूझे नियमों को कंठस्थ कर जाते हैं, जिसके कारण यह विधि मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का पालन नहीं करती है। अब क्या है कि आपको नियम बनाया, नियम था उसको सूत्र बना के आपको रटवा दिया, आपने उसको कंठस्थ कर लिया, उसको रट लिया, लेकिन उसका मनोवैज्ञानिक फायदा आपको क्या हो रहा है वो आपको पता नहीं है, आपने तो उस चीज को रट लिया है। इस वजह से यह विधि है जो अमनोवैज्ञानिक विधि है। यह थी सूत्र विधि। आगे चलते हैं दो नंबर की विधि की ओर। दो नंबर की विधि है हमारी पाठ्य पुस्तक विधि।
यह भी ठीक सूत्र विधि की ही भांति है, यानी कि जो पाठ्य पुस्तक विधि है वो भी सूत्र विधि की तरह ही चलती चलती कैसे? सूत्र विधि व पाठ्य पुस्तक विधि दोनों निगमन विधि के ही रूप में है। अंतर केवल इतना है कि सूत्र विधि संस्कृत से हिंदी में आई है और पाठ्य पुस्तक विधि अंग्रेजी से हिंदी में आई है। आगे देखिए फिर समझिए। पाठ्य पुस्तक विधि में भाषा के अन्य विषयों की भांति व्याकरण की भी एक पाठ्य पुस्तक होती है तथा उसका अध्ययन भी दूसरे विषयों की भांति करवाया जाता है। यह विधि भी अमनोवैज्ञानिक विधि है। यहाँ पर क्या कहा गया है पाठ्य पुस्तक विधि में? पाठ्य पुस्तक पहले ये याद करो दोस्तों, मैंने बताया था कि जो हमारी सूत्र विधि है वो संस्कृत भाषा से आई है, तो पाठ्य पुस्तक विधि कौन सी भाषा से आई है? अंग्रेजी भाषा से आई है। पाठ्य पुस्तक विधि में क्या होता है कि जिस प्रकार हमारे अदर विषय है उसी पर उनमें व्याकरण की अलग पुस्तक होती है, उसी प्रकार पाठ्य पुस्तक विधि में व्याकरण की अलग पुस्तक होती है और उस पुस्तक के द्वारा अध्ययन करवाया जाता है और वो अध्ययन करवाया जाता है सूत्र विधि की तरह ही दोस्तों। ये होती है पाठ्य पुस्तक विधि। बहुत ही सिंपल है मित्रों पाठ्य पुस्तक विधि। तो दोस्तों याद यहाँ पे रखना है, जो पाठ्य पुस्तक विधि है ये भी क्या है, सूत्र विधि की तरह एक अमनोवैज्ञानिक विधि है दोस्तों। आगे चलते हैं तीसरी विधि की ओर। तीसरी विधि है हमारी आगमन विधि। ये तो आप सभी को पता है, आगमन विधि तो नाम से ही पता चल गया है। याद इतना रख लो मित्रों, नौ विधियों के नाम रख लेना, क्योंकि क्वेश्चन सीधा पूछ लिया जाएगा। जैसे यहां से यहां से आपको पूछ लिया कि पाठ्य पुस्तक और सूत्र विधि किसकी विधि है? गद्य शिक्षण की है, कहानी शिक्षण की है, व्याकरण शिक्षण की है, नाटक शिक्षण की है, किसकी विधियां ये? तो ये चीज आपको याद रखना है दोस्तों। आगमन विधि, इस विधि को प्रयोग प्रयोग विधि भी कहा जाता है। किस विधि को? आगमन विधि को प्रयोग विधि भी, क्योंकि आगमन विधि में हम उदाहरण के द्वारा नियम कर रहे हैं, नियम का प्रतिपादन कर रहे हैं, तो एक प्रयोग ही कर रहे हैं ना दोस्तों, तो इस वजह इस वजह से इसको प्रयोग विधि कहते हैं। यह विधि सूत्र प्रणाली से सर्वथा विपरीत है। सूत्र प्रणाली में तो हम क्या कर रहे थे, जो नियम थे उनको सूत्र बना रहे थे। यहां पे ऐसा काम नहीं है दोस्तों। यहां व्याकरण के नियम व सूत्र छात्रों को रटाए नहीं जाते। आगमन विधि में आपको कुछ रटना नहीं होता है, करके सीख करके सीखना होता है दोस्तों, बल्कि उदाहरण देकर नियम विद्यार्थियों से निकलवाए जाते हैं। तो मतलब आगमन विधि के अंदर जैसे मैं अगर बात करूं तो अध्यापक है वो आपके सामने कोई उदाहरण रख देगा, आपको उस उदाहरण से नियम बनाना है दोस्तों। यही होती है आगमन, उदाहरण से नियम की ओर। यह विधि उदाहरण से नियम तथा विशिष्ट से सामान्य की ओर सिद्धांत पर चलती है। तो याद रखना दोस्तों, सीधा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, अभी बोल रहा हूं और आ भी जाएगा आपके सामने। उदाहरण से नियम की ओर चलने वाली विधि आगमन विधि, विशिष्ट से सामान्य की ओर चलने वाली विधि आगमन विधि। अब बात करें ये विधि कैसी है, तो ये एक मनोवैज्ञानिक विधि होती है दोस्तों। आगे चलते हैं चार नंबर की शिक्षण विधि की ओर। चार नंबर की शिक्षण विधि है निगमन विधि।
आगमन विधि में हम क्या चल रहे थे? उदाहरण से नियम की ओर। निगमन विधि में हम चलेंगे मित्रों नियम से उदाहरण की ओर। निगमन विधि सूत्र विधि का ही अनुसरण करती है। कैसे? इसमें सर्वप्रथम व्याकरण के नियमों को याद करवाया जाता है, क्योंकि निगमन विधि नियम से उदाहरण की ओर चलती है। आपको नियम याद है तो उसका आप उदाहरण दीजिए, जबकि आगमन विधि में आपको उदाहरण दिया जाता था और नियम आपको बनाना पड़ता था। तो ये याद रखना है कि जो निगमन विधि है ये किस विधि के अनुसार चलती है? सूत्र विधि के अनुसार, क्योंकि वहां पर भी जो नियम थे उनको सूत्रों में बना रहे थे। यहाँ पे आपको नियम है, जो व्याकरण के नियम है उनको तो याद करवा दिया जाएगा, बाद में उन्हें उदाहरणों से पुष्ट करवाया जाएगा, याद करवाया जाएगा दोस्तों। तो समझ में आ गई शायद ये आपको कि इसके अंदर आपको सबसे पहले जो नियम होते हैं व्याकरण के वो याद करवा दिए जाते हैं, और याद करवाने के बाद आपको कुछ उदाहरण देकर उनको क्या करवाया जाता है, पुष्ट करवाया जाता है। इस विधि में सामान्य से विशिष्ट तथा नियम से उदाहरण की ओर चलने वाले सूत्र प्रयोग में लाए जाते हैं। तो सामान्य से विशिष्ट की ओर कौन सी विधि चलती है? कौन सी? निगमन। नियम से उदाहरण की ओर कौन सी विधि चलती है? निगमन विधि। इसे अधिकांश विद्वान अमनोवैज्ञानिक विधि मानते हैं। याद रखना, निगमन विधि अमनोवैज्ञानिक विधि। क्योंकि अमनोवैज्ञानिक कैसे? क्योंकि इसमें आप कुछ कर ही नहीं रहे, आपको नियम रटाए गए हैं, जो नियम है उसके अनुसार आपको उदाहरण देने, तो इसमें आप कुछ अपना सर्जन नहीं कर रहे हैं, तो अमनोवैज्ञानिक मानते हैं। इस विधि में छात्रों को कुछ सोचने विचारने का अवसर भी नहीं दिया जाता है। सोचोगे क्या, सोचोगे क्या, जब आपको नियम बता दिया गया है, आपको तो सिर्फ उदाहरण लिखना है, तो नियम देख के लिखना है। अगर आपको उदाहरण दे दिया जाता और फिर कहा जाता कि आप इससे नियम बनाइए, तो वो तो एक सोचने पर बात होती। इस वजह से ये अमनोवैज्ञानिक है। आगे चलते हैं आगमन निगमन विधि की ओर। देखिए दोस्तों, यह कोई नई विधि नहीं है, अपितु इसमें आगमन विधि द्वारा विद्यार्थी नियमों की खोज करते हैं तथा फिर निगमन विधि द्वारा उस नियम का अभ्यास करते हैं। क्या कहना चाहता है समझिए दोस्तों। आगमन यानी कि उदाहरण से नियम की ओर, पहले क्या करेंगे विद्यार्थी, इसके अंदर नियम की खोज करेंगे और फिर उस नियम में निगमन विधि के द्वारा उस नियम का पालन करते हुए अभ्यास का कार्य करेंगे, उदाहरण देंगे दोस्तों। बहुत ही सिंपल है, आगमन और निगमन दोनों विधियों को मिला दो और ये विधि बना दो। जैसे संज्ञा पढ़ाने के लिए पहले उपयुक्त विधि यानी आगमन विधि से नियम की खोज की जाएगी, उसके पश्चात अभ्यास के लिए कुछ वाक्य लिखकर निगमन विधि द्वारा बालकों से उसमें से संज्ञा शब्द हटवाए जाएंगे। तो समझ में आ गया कि आगमन निगमन विधि में पहले तो क्या किया जाता है, आगमन और निगमन जो हमने 3 नंबर और 4 नंबर विधियां पढ़ी है उनका मिश्रित रूप है ये। पहले इसमें नियम बनवाया जाता है उदाहरण देके, और फिर नियम के द्वारा उस कुछ उदाहरण है उनका प्रतिपादन करके सिखाया जाता है दोस्तों। यह है आगमन निगमन विधि।
आगे चलते हैं दोस्तों भाषा संसर्ग विधि की ओर। कौन सी विधि है दोस्तों? भाषा संसर्ग विधि। भाषा संसर्ग विधि या इसको किस नाम से भी जानते हैं हम? समवाय विधि के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। इस प्रणाली के अनुसार इस प्रणाली के अनुसार सिद्धांत तथा नियम को पृथक रूप से सिखाए बिना ही रचना द्वारा व्याकरण का ज्ञान करवाया जाता है। जो हमारी भाषा संसर्ग विधि है ये किसका, इसका दूसरा रूप होती है दोस्तों समवाय विधि, याद रखना है। तो देखिए इस प्रणाली के अनुसार क्या है, सिद्धांत तथा नियमों को पृथक रूप से सिखाए, यानी नियम है जो सिद्धांत है उनको नहीं सिखाए जाते, बल्कि रचना के द्वारा यानी खुद के द्वारा व्याकरण का ज्ञान करवाया जाता है। अगर आपको मैंने नियम रटवा दिए, मैंने सिद्धांत रटवा दिए, तो फिर क्या व्याकरण का ज्ञान कराऊंगा? आपको खुद को हो गए हैं, आप उनसे उदाहरण बना सकते हो। इसमें आपको ना तो सिद्धांत रटने ना नियम रटने, कुछ नहीं करना है। आपको अपने खुद के तरफ से रचना करके, सर्जन करके व्याकरण का ज्ञान करवाया जाता है। भाषा का शुद्ध प्रयोग आए, यही व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य है। इस भाषा संसर्ग विधि के द्वारा क्या है कि जो भाषा है उसका शुद्ध प्रयोग करना सिखाया जाता है। यदि इस उद्देश्य की पूर्ति रचनात्मक अभ्यास से हो जाए तो फिर व्याकरण शिक्षण का प्रयोजन ही कहाँ रह जाता है। छात्र बिना व्याकरण के नियम जाने इस विधि से मातृभाषा का शुद्ध प्रयोग सीखते हैं। जो भाषा संसर्ग विधि है इसमें मातृभाषा के माध्यम से छात्र शुद्ध प्रयोग सीखते हैं दोस्तों, बिना किसी नियम को जाने दोस्तों। आगे दो, देखिए दोस्तों, इसे प्रासंगिक विधि या अव्याकृत प्रणाली भी कहते हैं। तो ये दो नाम है, दोनों के दोनों आपको याद रखने हैं क्योंकि इनसे भी सीधा क्वेश्चन मिल सकता है। अर्थात भाषा के साथ साथ व्याकरण का ज्ञान भी दिया जाता है। तो पहला क्वेश्चन क्या बनेगा? भाषा संसर्ग विधि। भाषा संसर्ग विधि में सबसे पहले भाषा का ज्ञान दिया जाता है और भाषा के ज्ञान के बाद में वहां पर व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है दोस्तों। लेकिन इसमें यह दोष है कि व्याकरण के सारे नियमों का ज्ञान भाषा के माध्यम से नहीं दिया जा सकता तथा यदि सीखे भी जाए तो उसमें समय अधिक लगता है। यह छोटी कक्षाओं के लिए ही उपयोगी है। तो अगर यह है कि अगर हम व्याकरण का जो ज्ञान है, व्याकरण के जो नियम है, व्याकरण के जो सिद्धांत है, उनका हम भाषा के माध्यम से अगर पढ़ाना चाहेंगे ना तो बहुत अधिक समय लगता है। इस वजह से इस विधि को छोटी कक्षाओं के लिए ही क्या माना गया है, उपयोगी माना गया है। आगे चलते हैं छठवीं सातवीं विधि की ओर। सातवीं विधि है हमारी समवाय विधि। देखिए ये विधि भाषा संसर्ग विधि का ही दूसरा रूप है। इसमें व्याकरण की शिक्षा लंबी समवाय के रूप में दी जाती है। कैसे दी जाती है? अर्थात रचना, कहानी, पद्य आदि की शिक्षा देने के साथ साथ ही प्रसंग और अवसरानुकूल व्याकरण की शिक्षा भी दे दी जाती है। समवाय विधि का मतलब कि इसके अंदर जब आपको कोई चीज़ पढ़ाई जा रही है तो उसके अंदर व्याकरण की शिक्षा, जैसे हम रचना पढ़ रहे हैं या हम कोई कहानी पढ़ रहे हैं, तो कहानी में जैसे हमें समय मिलेगा, अवसर मिलेगा, उसके अनुसार जो भी शब्द व्याकरण के आएंगे वो इसके अंदर बता दिए जाएंगे दोस्तों। उदाहरण के लिए देख सकते हैं हम, रचना पढ़ाते समय यदि कहीं वाक्यों में संज्ञा शब्द आए तो विद्यार्थियों को संज्ञा का ज्ञान कराया जाता है। अगर आप कोई रचना देख रहे हैं, उसमें संज्ञा शब्द आ गया या संधि शब्द आ गया या समास शब्द आ गया, तो उसका ज्ञान आपको वहीं पर करवा दिया जाता है, मतलब आपको व्याकरण का ज्ञान भी वहां पर हो जाता है दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों, इस प्रकार पद्य पढ़ाते समय छंद अलंकार की शिक्षा भी दी जाती है। कैसे कि अगर हम कोई पद्य पढ़ रहे हैं, कोई काव्य पढ़ रहे हैं, तो उसमें कौन सा छंद है, कौन सा अलंकार है और कौन सा छंद कैसे आया इसमें, कौन सा अलंकार बना इसमें, तो कैसे बना, इनकी शिक्षा दे दी जाती है। आगे देखती, समवाय विधि द्वारा केवल व्याकरण की व्यवहारिक शिक्षा ही छात्रों को प्रदान की जा सकती है, सैद्धांतिक नहीं। ये याद रखना है, क्वेश्चन आया हुआ है एक बार एग्जाम के अंदर, किस विधि से व्यवहारिक शिक्षा दी जाती है, सैद्धांतिक शिक्षा नहीं। किस विधि से व्याकरण की व्यवहारिक शिक्षा दी जाती है, सैद्धांतिक नहीं, समवाय विधि से दोस्तों। इसमें कभी-कभी भाषा शिक्षण केवल व्याकरण का ही ज्ञान बनकर रह जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों विधि नंबर आठ की ओर। आठ नंबर विधि है व्यतिरेक विधि। व्यतिरेक विधि, इस विधि में मातृभाषा के माध्यम से द्वितीय भाषा की शिक्षा दी जाती है। किस विधि में? व्यतिरेक विधि में मातृभाषा के माध्यम से द्वितीय भाषा की शिक्षा। अगर आप, आपकी मातृभाषा है, उसके द्वारा आप संस्कृत पढ़ना चाहते हैं, आप हिंदी पढ़ना चाहते हैं, तो आपको पहले मातृभाषा बताई जाएगी, फिर मातृभाषा के माध्यम से आपको हिंदी सिखाई जाएगी, हिंदी की व्याकरण सिखाई जाएगी। व्यतिरेक विधि में मातृभाषा और सीखी जाने वाली द्वितीय भाषा दोनों का भाषा वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत किया जाता है। क्या किया जाता है? जो हमारी मातृभाषा है और जो हम द्वितीय भाषा सीख रहे हैं उनका वैज्ञानिक विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है दोस्तों। इसके अलावा विद्यार्थी की मातृभाषा को ध्यान में रखते हुए द्वितीय भाषा की पाठ्य पुस्तकें लिखी जाती है। तो जो भी पाठ्य पुस्तकें बनती है विद्यार्थी के लिए, वो सबसे पहले जो मातृभाषा है ना विद्यार्थी की, उसको ध्यान में रखते हुए बनाई जाएगी, उसको ध्यान में रखते हुए फिर उनको बनाई जाएगी। और जो द्वितीय भाषा की पाठ्य पुस्तकें बनेगी उनमें पूरा का पूरा जोर रहेगा कि विद्यार्थी मातृभाषा के माध्यम से ही ये द्वितीय भाषा अध्ययन कर सके दोस्तों। यह है व्यतिरेक की विधि। आगे चलते हैं नौवीं विधि और हमारी व्याकरण शिक्षण की अंतिम विधि, द्विभाषी विधि। इस पद्धति में बालक को मातृभाषा व विदेशी भाषा दोनों को संयुक्त रूप से प्रयोग में लेते हुए विदेशी भाषा का सिखाया जाता है। मित्रों समझिए, राम है वो क्या है, राम ने कहा कि खाना खा लो, तो श्याम ने खाना खाया, उसको पता चला कि खाने में क्या क्या वस्तुएं थी तथा खाने का क्या स्वाद था। अब इस प्रक्रिया को क्या करवाया जाएगा, विदेशी भाषा में बताया जाएगा। तो जैसे ही विदेशी भाषा में बताया जाएगा तो राम बोलेगा, राम बोलेगा टेक फूड, तो श्याम सोचेगा टेक फूड का मतलब खाने के बारे में ये बात हुई है, तो फूड का मतलब वो समझ जाएगा। मतलब ये क्या कहना चाहती है दोस्तों यहाँ पे कि इस पद्धति में मातृभाषा, पहले मातृभाषा में बात हो जाएगी और फिर जैसे कोई काम किया उसके बाद में तुरंत उसका जो भाषा उसको सिखानी है उसके बारे में उसका शब्द उसके सामने प्रस्तुत कर दिया जाएगा कि खाना खा लो, बाद में बोल देंगे टेक फूड। तो श्याम अपने आप समझ गया ना कि खाने खाने की बात हो रही है, टेक फूड यानी खाना खा लो। हो गई ना बात दोस्तों। ये होती है द्विभाषी विधि। द्विभाषी विधि की यह मान्यता है कि जब तक बालक मातृभाषा सीखता है तो प्रत्यक्षीकरण साथ साथ करता चलता है। जैसे ही मातृभाषा वो सीखता है वो प्रत्यक्षीकरण के द्वारा जो द्वितीय भाषा है उसको भी सीखता जाता है। द्विभाषा विधि में प्रत्येक शब्द को अनुवादित नहीं किया जाता है, हर एक शब्द को अनुवादित नहीं किया जाता है कि जैसे हमने टेक फूड बोल दिया वहां पे खाना खा लो, आगे ये नहीं है सब्जी का नाम बोलना पड़ेगा, हर चीज को नहीं, धीरे धीरे सिखाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों आज की क्लास, क्लास नंबर सात हिंदी शिक्षण विधियों की आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों पीडीएफ के लिए Kuchaman Online Classes ऐप को डाउनलोड करें। इसके साथ दोस्तों बाकी की क्लासें देखने के लिए आपको हिंदी शिक्षण विधियां कोर्स प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा, वहां पर आपको क्लासें मिल जाएगी। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।